नमस्कार, VKB News के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज की हेडलाइंस पर।
छगन भुजबल का नागपुर हवाई अड्डे पर हुआ आगमन, नूपुर शर्मा के मुद्दे पर दी प्रतिक्रिया। ट्रेन में गांजा ले जाते हुए पुलिस ने पकड़ा रंगे हाथ, पुलिस द्वारा आरोपियों पर कार्रवाई। और नूपुर शर्मा के बयान के खिलाफ मुस्लिम ब्रदरहुड का विरोध, दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग।
और अब खबरें विस्तार से। नागपुर के हवाई अड्डे पर आज छगन भुजबल का आगमन हुआ। नागपुर में आज 23वां वर्धापन दिन आयोजित किया गया था। इसी के उपलक्ष्य में राष्ट्रवादी कांग्रेस के वरिष्ठ नेता छगन भुजबल आज नागपुर आए थे। इनके स्वागत के लिए कई कार्यकर्ता और लोगों की भीड़ भी इस वक्त देखने को मिली। छगन भुजबल ने प्रसार माध्यमों से बात करते हुए नूपुर शर्मा के मुद्दे पर भी प्रतिक्रिया दी।
त्यांनी जे नुपूर शर्मा यांनी फारच चुकीचे स्टेटमेंट केलेले आहेत आणि त्याच्यामुळे आपल्या देशाचे जे काही मित्र देश होते दुसरे, त्यांनी पण त्याबद्दल जे आहे रोष व्यक्त केलेला आहे आणि वेगवेगळ्या कारवाईची तेही मागणी करतात. अर्थात हा काय आपल्या देशाचा दोष नाही, हा ती एक व्यक्ती आहे भाजपची जी आहे प्रवक्ता वगैरे, आणि तिने केलेलं ते बालिश स्टेटमेंट आहे. पण तिच्या विरुद्ध ज्या ठिकठिकाणी FIR झालेले आहेत आणि मला असं वाटतं की पोलीस त्यांच्यावर जे आहे कायद्याप्रमाणे निश्चितपणे कारवाई करतील. परंतु त्यामुळं म्हणजे BJPनं कारवाई केली ती पुरेशी आहे की नाही हा प्रश्न असू शकतो, परंतु लोकांना त्याच्यामध्ये रोष निर्माण होणं लोकांमध्ये स्वाभाविक आहे. मला असं वाटतं की आपण सगळ्यांनी जे आहे हिंदू मुस्लिम सगळ्यांनी जे संयम बाळगला पाहिजे, त्यांच्यावर योग्य ती कारवाई होईल. ये जो नूपुर शर्मा ने जो गलत सलत बात कही है प्रॉफिट मोहम्मद साहब के बारे में, वो बहुत गलत है. किसी भी धर्म के बारे में इस ढंग से बात करना एक जो बीजेपी की सरकार इस देश में है उसका प्रवक्ता करता है तो उसको अलग ढंग से फिर लोग लेते हैं। हमारे जो है मित्र देश जो है नज़दीक के जो है गल्फ कंट्रीज के, उन्होंने भी जो अपना रोष जो है, अपना गुस्सा इसके ऊपर जो है प्रदर्शित किया।
राष्ट्रसंत महोपाध्याय ललित प्रभ सागर महाराज एवं डॉक्टर मुनि शांति प्रिय सागर महाराज का 12 जून रविवार को नागपुर शहर में भव्य नगर प्रवेश होगा। राष्ट्रसंतों के वर्धमान नगर स्थित धनसंस लॉन में 13 जून से 15 जून तक प्रतिदिन सुबह 8:45 से 10:30 बजे तक दिव्य सत्संग और आध्यात्मिक प्रवचनों की ज्ञान गंगा बहेगी।
संतजन श्री अजितनाथ जैन श्वेतांबर मंदिर ट्रस्ट और श्री अरिहंत ग्रुप के आग्रह पर सत्संग एवं प्रवचन माला कर रहे हैं। अब तक देश के 21 राज्यों के लाखों लोग इन राष्ट्र संतों के प्रभावी प्रवचनों का लाभ उठा चुके हैं। सर्वधर्म सध्याओं से जुड़े इन राष्ट्र संतों के प्रवचनों में 36 कौम की जनता उमड़ती है और ये हर विषय पर प्रवचन देते हैं। जोधपुर से रायपुर छत्तीसगढ़ में चतुर्मास करने के लिए पदयात्रा करते हुए वे नागपुर आ रहे हैं। अरिहंत ग्रुप के सुरेंद्र कोठारी ने बताया कि पूरे देश भर में लगभग 40,000 किलोमीटर की पदयात्रा कर चुके इन राष्ट्र संतों के संस्कार, निर्माण, व्यक्तित्व विकास और जीवन मूल्यों पर दी गई प्रेरणाएं जनमानस में नई ऊर्जा का संचार करती है। अपनी प्रभावी प्रवचन शैली के लिए पूरे देश भर में लोकप्रिय इन राष्ट्र संतों के जीवन और व्यवहार में धार्मिक समरसता की अद्भुत शक्ति है। देश भर में 36 कौम के लोग इन संतों से जुड़े हैं। 12 जून से शुरू होने वाले 4 दिवसीय विराट प्रवचन माला में राष्ट्रसंत जीवन निर्माण, व्यक्तित्व निर्माण, स्वास्थ्य सुधार, पारिवारिक प्रेम, करियर, धर्म, अध्यात्म, ध्यान योग और समाज निर्माण से जुड़े विषयों पर प्रवचन देंगे। जबकि रविवार को नगर प्रवेश की सत्संग शोभा यात्रा निकलेगी।
यह प्रवचन माला ललित प्रभाजी महाराज साहब की जो प्रवचन माला है, ये 13, 14 और 15 तारीख को वर्धमान नगर स्थित धनसंस लॉन में रखी गई है। 8:45 से 9:45 बजे तक यह प्रवचन माला अविरत चालू रहेंगी और ये 3 दिवसीय कार्यक्रम के अंदर नागपुर सहित संपूर्ण मध्य भारत से लोग यहाँ आने वाले हैं और इस क्रांतिकारी संत के प्रवचनों का लाभ ले सकेंगे। इसमें लगभग रोज 500-700 लोगों के आसपास शहर के लोग रहेंगे और 1000 के आसपास लोग रहेंगे टोटल। शोभा यात्रा का स्वरूप ऐसा है कि ये कोठारी ज्वेलर्स के यहाँ से अजितनाथ जैन मंदिर सभी समाज बंधुओं के साथ में महाराज जी की अगवानी होगी। उस अगवानी के अंदर बैंड बाजों के साथ में उनका शोभा यात्रा के दौरान उनका स्वागत किया जाएगा।
VKB news के लिए कैमरा पर्सन रोशन बोकड़े के साथ वैदेही चौहान की रिपोर्ट।
सोलापुर में एक सेवानिवृत्त पुलिस कांस्टेबल ने फांसी लगाकर आत्महत्या करने की घटना सामने आई है, जबकि उनके परिवार ने जेल प्रशासन को उनकी आत्महत्या के लिए जिम्मेदार ठहराया है।
स्वरोजगार स्वयंसेवक सेवानिवृत्त कांस्टेबल कल्याण गवासने ने सोलापुर के मशाल बस्ती स्थित उनके आवास पर फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली है।
कल्याण गवासने नासिक सेंट्रल जेल से स्वेच्छा से सेवानिवृत्त हुए थे, लेकिन गवासने के परिवार ने खुदकुशी के लिए जेल प्रशासन को जिम्मेदार ठहराया है। नासिक सेंट्रल जेल में आवरे मैडम और गायकवाड़ के खिलाफ केस दर्ज किए बिना शव को हिरासत में नहीं लेने की चेतावनी उनके परिवार ने दी है और परिवार ने जेल प्रशासन पर स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति के बाद पेंशन के लिए मानसिक प्रताड़ना का आरोप भी लगाया है।
त्यांनी ती माफी मागाय बोलवलं होतं. हां, ते
वडिलांचं म्हणणं होतं मी काय
हां, मी काय गुन्हा केलाय का म्हणली, माझ्या कष्टाची मी पेमेंट मागतो म्हणले, रिटायरमेंट मागतो म्हणले, पण ती मला माफी मागाय बोलवले, मी काय गुन्हा केलाय का म्हणले. त्याचे सकाळपासून ती टेन्शनमध्येच होते, जेवले नाही काही नाही. आम्ही खूप समजून सांगितलं पण ते ऐकाय तयार नाहीत. त्याच्यावरती खूप नाराज म्हणजे खूपच झाले ते, आमचं कोणाचंच ऐकत नव्हते त्या दिवशी. त्याच्यामुळंच त्यांनी केलेलं आहे. मला एवढंच म्हणायचं की ती माफी कशाची मागायची, कष्टाचे पैसे मागाय माफी असते का? त्यांनी त्याच गोष्टीचं लई टेन्शन घेतलं. सगळीकडं अर्ज केले, मुलाला घेऊन सगळीकडं जात होते, आजारी असले तरी ती फिरावं लागलं त्यांना. स्वतःची कष्टाची कमाई मागायचं ते एवढे त्यांचे हाल केले 6 महिने. त्यांच्या आजाराला पैसे पाहिजे होते आम्हाला, आम्ही 10% पैसे काढून त्यांचा दवाखाना केला आहे, त्यांना काय माहिती. हां, आणि तिकडून धमक्या देते ते आम्हाला, इथंच यावं लागेल, ते पुस्तकाची काय दुरुस्ती तुम्हीच करून द्या असं. तिथून ते मॅडम पण म्हणल्या इथून पुढचे काम आम्ही तुमचे काहीच करणार नाहीत, तुम्ही स्वतः करायचे. आमच्याकडं पैसा आहे का नाशिकला जायला? एक वेळेस गेलं तर 10,000 लागत होते आम्हाला. आमच्या कष्टाचीच कमाई दिली नाही, 10-10 हजार घेऊन कुठं जायचे आम्ही? 2 मुलं माझे आता अजून सध्या तर काहीच करत नाहीत.
आमच्या वैद्यकीय आमच्या वडिलांना कॅन्सर होता 2 वर्षाखाली. त्यानंतर वडिलांनी त्यांना सर्व्हिस होत नव्हते, त्यांनी रिटायरमेंटचा अर्ज दिला. रिटायरमेंटचा अर्ज 6 महिन्याखाली दिला आणि त्याच्यानंतर त्यांनी अर्ज पाठवला माझे तात्काळ पगार व्हावे म्हणून. त्यानंतर त्यांच्याकडून कोणताही रिस्पॉन्स आला नाही. त्याच्यानंतर 23 तारखेला मॅडमचा फोन, सर्व्हिसच्या बुकमध्ये थोड्या चुका होत्या. मॅडम म्हणल्या मी करून देते, मला पैसे पाठवा. 23 तारखेला मॅडमचा फोन आला. 25 तारखेला त्यांना पैसे पाठवले. 25 तारखेनंतर त्या 1, 2, 3 दिवसांनी वडिलांनी परत त्यांना फोन केला, मॅडम काय झालं, बिल झाले का? मला तुम्ही फोन करायचा नाही, तुम्ही मला सारखं सारखं फोन करू नका, माझं त्या तुम्हाला नाशिकला यावं लागेल, ते पुस्तक करून द्यावं लागेल. मग वडिलांनी पैसे तर घेतले, काम काही केलं नाही, म्हणून वडिलांनी एक तक्रार अर्ज केला. त्यात फोनपेची एंट्री आणि त्या मॅडमचं नाव, सदर मॅडमचं नाव, मला एकतर कामावर तरी रुजू करून घ्या, नाही तर माझे तात्काळ माझे मेडिकल उपचार चालू असल्यामुळे मला तात्काळ पेमेंट पगार तर पेन्शन तरी चालू करा किंवा मला कामावर रुजू करून घ्या, हे दोन गोष्टी बोलल्या. दुसऱ्या दिवशी ज्या दिवशी 26 तारखेला अर्ज केला, 28 तारखेला मला मॅडमचा फोन आला, मी कशाला तुम्हाला पैसे मागितले. मी मॅडमला ते सांगितलं, तुम्ही 23 तारखेला फोन केला, मी तुम्हाला 25 तारखेला फोनही केला होता, ह्याच नंबरवर तुम्हाला पैसे पाठवायचे आहेत का? मॅडम म्हणले हां ह्याच नंबरवर पाठवायचे आहेत. पैसे पोचल्यावरही माझा फोन आहे त्यांना, तुम्हाला पैसे आलेत का म्हणून. त्याच्यानंतर मला 8 तारखेला फोन आला मॅडमचा, तुम्ही माझ्याबद्दल तक्रार केली का? मी बोललो मॅडम तुम्ही जसं सांगितलं तसं केलं. 8 तारखेला मॅडमने परत मला पैसे पाठवले 2000 वापस माझ्याच फोनपेच्या अकाउंटला. आणि 9 तारखेला सरांचा फोन आला, गायकवाड साहेबांचा फोन, तुम्ही आमच्याच विरोधात कंप्लेंट देता का, ह्याच्यानंतर जे सगळे कामं तुम्हाला नाशिकला येऊनच करावं लागतील, हे आम्ही कोणतीही तुम्हाला मदत करणार नाही, आम्हाला का रिकाम टेकडे नाहीत आमचे, आम्ही तुमचं कामं करायला. ह्या एका ह्याने त्यांनी सकाळपासून धासकी घेतली. सकाळी 9:30ला सरांचा फोन आला, त्यांनी तुम्हाला आत्महत्या करायची असेल तर करा, तर सांगायची काय गरज आहे, डायरेक्ट करायची असते, आम्हाला काय धमकी देतो का, घाबरवतो का, ह्या बोलण्यामुळे त्यांनी घाबरले. त्या दिवशी
तिकडे गेलो होतो, तिथे अर्ज केला होता, तर त्याच ते काय झालं?
26 तारखेला तिथं गेल्यावर त्यांनी म्हणले हे आमच्या जिल्हा आमच्या ऑफिसमध्ये मोडत नाही, तुम्ही तिकडं जा, तुम्ही कोणाला धमकी द्यायला लागला, तुम्हाला आत्महत्या करायची असती तर करायची असती, अर्ज बिर्ज कोणाला देता, असं असं लहान्या भावाला बोलले. लहाना भाऊ आणि वडील तिथं गेलते. हां, उलट सुलट त्यांच्याकडून उत्तर आले.
आरपीएफ थाना अंतर्गत ट्रेन में गांजा ले जाते हुए आरोपियों को पुलिस ने रंगे हाथ पकड़ा। इस मामले में पुलिस ने सभी आरोपियों को गिरफ्तार किया है, जबकि उनके पास से पूरा गांजा जब्त कर लिया है और आगे की जांच में पुलिस जुटी हुई है।
वरिष्ठ मंडल सुरक्षा आयुक्त नागपुर मंडल श्री आशुतोष पांडेय महोदय के निर्देशानुसार नशीले पदार्थ की तस्करी करने वालों के खिलाफ विशेष अभियान चलाया जा रहा है। निर्देशानुसार 8 जून को खुफिया शाखा नवीन प्रताप सिंह के मार्गदर्शन में चलती गाड़ी में नशीले पदार्थ की तस्करी के रोकथाम ड्यूटी के लिए ट्रेन में तैनात किया गया था, जिनकी सूचना पर आरपीएफ थाना नागपुर द्वारा ट्रेन विशाखापट्टनम नई दिल्ली एक्सप्रेस को नागपुर स्टेशन के प्लेटफॉर्म 1 पर चेक करते समय सीट के नीचे रखे हुए रंग बिरंगी 4 बैग संदेहजनक मिले। चेक करने पर उसमें से गांजा जैसी तेज गंध आ रही थी। इस संदर्भ में सीट पर बैठे 3 संदिग्ध व्यक्ति तथा एक संदिग्ध महिला से उक्त 4 बैगों के संबंध में पूछताछ करने पर संतोषजनक जवाब नहीं दिए जाने पर बैग के अंदर की वस्तुओं के संबंध में गहनता से पूछताछ की गई। इस मामले में 3 बैगों में गांजा होने की जानकारी उन्हें दी। इस पर कार्रवाई करते हुए पुलिस ने संदिग्ध व्यक्तियों को तथा संदिग्ध महिलाओं को गिरफ्तार किया है और पूरा गांजा जब्त कर लिया है। पुलिस द्वारा आगे की जांच की जा रही है। VKB news के लिए कैमरा पर्सन रोशन बुकड़े के साथ वैदेही चौहान की रिपोर्ट।
माननीय डीजी महोदय आरपीएफ के मार्ग निर्देशन में माह जून 2022 को एक तस्करी करने वालों के खिलाफ एक विशेष अभियान चलाया जा रहा है। इसी क्रम में श्रीमान वरिष्ठ मंडल सुरक्षा आयुक्त श्री आशुतोष पांडे साहब के निर्देशानुसार नागपुर मंडल से गुजरने वाली गाड़ियों को विशेष चेकिंग की जा रही है। चेकिंग के दौरान दिनांक 8/6/2022 को निरीक्षक अपराध खुफिया शाखा श्री नवीन प्रताप सिंह एवं निरीक्षक RPF थाना नागपुर RL Meena के मार्ग निर्देशन में ड्यूटी स्टाफ जसवीर सिंह, नवीन सिंह, मुकेश राठौड़, सागर लाखा, अजय सिंह, राजू मीना तथा उर्मिला शर्मा द्वारा ट्रेन नंबर 20805 को नागपुर स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर चेक करने के दौरान कोच नंबर B1 एवं S5 से कुल 7 संदिग्ध व्यक्ति को, जिसमें 5 पुरुष एवं 2 महिलाएं को 8 बैग संदिग्ध के साथ उतारा। उतारने के बाद श्रीमान सहायक सुरक्षा आयुक्त श्री कोटा जोशी साहब के उपस्थिति में पंचनामा किया गया, जिसमें बैगों खोलने पर उसमें कुल 107 किलो गांजा मिला, जिसकी अंदाजन कीमत लगभग 16 लाख रुपए और उनके ताबे से जब्त किया गया। पकड़े गए सभी आरोपी विशाखापट्टनम से नई दिल्ली जा रहे थे और नई दिल्ली विशाखापट्टनम से गांजा प्राप्त करके दिल्ली में कहीं सप्लाई करने वाले थे, जिसकी जांच जारी है। उक्त सभी को पकड़े गए आरोपियों को अभी GRP में सुपुर्द किया गया है, जिनके खिलाफ नशीले पदार्थों की तस्करी के संबंध में कार्रवाई जारी है। उक्त कार्रवाई श्रीमान वरिष्ठ मंडल सुरक्षा श्री आशुतोष पांडे साहब के मार्गदर्शन में की गई है तथा भविष्य में भी इस प्रकार की कार्रवाई जारी रहेगी।
पूरे मुस्लिम समुदाय के देवता पैगंबर मोहम्मद के बारे में आपत्तिजनक बयान देकर नस्लीय दरार पैदा करने की कोशिश करने वाले भाजपा नेताओं के खिलाफ कार्रवाई की जाने की मांग MIM party ने आज की है। इस संबंध में जिलाध्यक्ष डॉक्टर अध्यक्षता महेश कुमार कामले ने निवेदन भी दिया।
जिलाध्यक्ष डॉक्टर अध्यक्षता महेश कुमार कामले ने पैगंबर मोहम्मद के बारे में आपत्तिजनक बयान देकर नस्ली दरार पैदा करने की कोशिश करने वाले भाजपा नेताओं के खिलाफ कार्रवाई की जाने की मांग की है। कार्रवाई नहीं होने पर उग्र आंदोलन किया जाएगा, ऐसा निवेदन में भी बताया गया। कुछ दिन पहले भारतीय जनता पार्टी भाजपा के पूर्व निलंबित प्रवक्ता नूपुर शर्मा और जिंदल ने मुस्लिम धर्म के पैगंबर मोहम्मद के खिलाफ बेहद अपमानजनक शब्दों का इस्तेमाल किया था। उनके बयान से पता चलता है कि देश में जातीय दरार पैदा करने और दंगे भड़काने की कोशिश की जा रही है, इसलिए नूपुर शर्मा और जिंदल के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाने की मांग की जा रही है। इस मांग का निवेदन कलेक्टर डॉक्टर अभिजीत चौधरी को दिया गया है। इस दौरान जिलाध्यक्ष डॉक्टर महेश कुमार कामले, सद्दाम जमादार, असलम मुल्ला, इखलास पटेल, हकीम मुतवल्ली, सुमन रोहले, इलियास पटेल और यूनिस लश्करी मौजूद थे।
संपूर्ण जगातील मुस्लिम धर्मीयांचे प्रेषित म्हणजे दैवत हजरत मोहम्मद पैगंबर साहेबांच्या विषयी भारतीय जनता पार्टीच्या निलंबित प्रवक्त्या नुपूर शर्मा व जिंदाल नामक व्यक्तीनं खालच्या दर्जाच्या भाषेमध्ये काही दिवसांपूर्वी टीका करून त्यांची विटंबना केली होती आणि ह्या गोष्टीचा जाहीर निषेध करण्यासाठी आज आम्ही MIM पक्षाच्या सांगली जिल्ह्याच्या वतीनं माननीय जिल्हाधिकारी चौधरी साहेबांना निवेदन देण्यासाठी आलेलो आहे. मला एवढंच सांगायचं आहे की संपूर्ण देशामध्ये जर काही गेल्या वर्षा दीड वर्षाच्या कालावधीमधील जर परिस्थितींचा आणि घटनांचा आढावा घेतला, कर्नाटकामध्ये आमच्या मुस्लिम समाजातील मुलींनी हिजाब घालण्यावरून तिथं वाद निर्माण करण्यात आला. तो वाद झाल्यानंतर गायीच्या कत्तलीवरून अनेक युवकांच्या हत्या करण्यात आल्या. उत्तर प्रदेशमध्ये मुस्लिम समाजाच्या युवकांनी काही गोष्टींना विरोध केला म्हणून त्यांची घरं पाडण्यात आली. तसेच काही महाराष्ट्रातील स्वयंघोषित नेत्यांनी या गेल्या 2-3 महिन्यामध्ये महाराष्ट्रातील मशिदींवरील आजानच्या असणाऱ्या भोंग्यांविषयी प्रश्न निर्माण केले आणि एवढं करून गप्प बसले नाहीत, तर आता परत या भारतीय जनता पार्टीच्या विघ्न संतोषी जातीयवादी प्रवृत्तीनं विष ओकायला सुरुवात केली. म्हणून इतक्या घटना झाल्या पण मुस्लिम समाज हा शांतताप्रेमी आहे, संयमी आहे, हे मुस्लिम समाजानं दाखवून दिल्यानंतर मुस्लिम समाजाची त्यांनी परत विटंबना करण्याच्या उद्देशानं मोहम्मद पैगंबर साहेबांच्या विषयी जाणून बुजून आक्षेपार्ह विधान करण्याचा यांनी प्रयत्न केला आणि तसं वक्तव्य केलं.
खबरों के सिलसिले में वक्त हो चला एक ब्रेक का, मिलते एक छोटे से ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए,
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, 1 degree, 3 job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree or diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
बॉस ने मीटिंग बुलाई।
क्या यार, आदमी की तकलीफ को तो समझो। बार बार उठो बैठो उठो बैठो।
जनाब, तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है। बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। Abhyuday piles laser hospital, Lohar Samaj Bhavan के पीछे, महापुष्प सोसाइटी, शताब्दी नगर चौक से मनीष नगर रोड, नागपुर। कॉल और विजिट करें www.pilesfistulacure.com।
Break के बाद आपका स्वागत है। पैगंबर मोहम्मद के खिलाफ कथित रूप से अभद्र भाषा का इस्तेमाल करने के लिए भाजपा प्रवक्ता नूपुर शर्मा के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग को लेकर हजारों मुस्लिम अचानक जालना में सड़कों पर उतर आए हैं।
पुराना जालना क्षेत्र में अनुमंडल पुलिस अधीक्षक कार्यालय के सामने भारी भीड़ जमा हो गई है और मामा चौक से बस स्टैंड क्षेत्र पूरी तरह से जाम है। मौके पर भारी पुलिस बल तैनात कर दिया गया है। भोकरदान शहर में बड़ी संख्या में मुसलमानों ने जोरदार नारेबाजी कर प्रदर्शन किया। नूपुर शर्मा के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग को लेकर उपमंडल अधिकारी के माध्यम से राष्ट्रपति को ज्ञापन सौंपा गया है। जालना में आज सोशल मीडिया के जरिए बंद का आह्वान किया गया। हालांकि यह कहा गया था कि मुस्लिम संगठनों द्वारा कोई बंद नहीं मनाया जाएगा, जबकि प्रशासन आनन फानन में था क्योंकि हजारों मुसलमान अचानक सड़कों पर जमा हो गए। पुलिस उप अधीक्षक विक्रम देशमुख ने इलाके में सुरक्षा बढ़ा दी है क्योंकि कोई अप्रिय घटना नहीं हुई है।
हमारा आज का जो प्रोटेस्ट हुआ ऑल इंडिया इमाम काउंसिल की तरफ से, वो नूपुर शर्मा ने जो हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में गुस्ताखी की, तौहीन की, उसके बारे में हमारा ये प्रोटेस्ट रहा। और हमारी हुकूमत से, सरकार से ये मांग है कि तौहीन रिसालत के जितने मुजरिमीन हैं उनके लिए सख्त से सख्त कार्रवाई करे और उनको सज़ा दे। दूसरा, हमारा सरकार से मुतालबा ये है कि मज़हब और मजहबी शख्सियात की तौहीन के ख़िलाफ़ भी वो आर्टिकल तैयार करे, कानून साजी करे और जो भी ऐसी मजहबी शख्सियात के लिए अपनी ज़ुबान दराज़ी करता उनको जेल के अंदर डाले।
बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता नूपुर शर्मा ने पैगंबर मोहम्मद साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्यादा का अपमान करने और दुनिया भर के मुसलमानों की आस्था को ठेस पहुंचाने का घिनौना काम किया है, ऐसा मुस्लिम ब्रदरहुड के कार्यकर्ताओं ने कहा। देश की एकता और अखंडता में खलल डालने वालों को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए, ऐसा भी उन्होंने इस वक्त कहा और दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग भी की गई। उस समय भारी मात्रा में पुलिस बल तैनात था।
तरीके से पिछले कुछ दिनों से भारतीय जनता पार्टी की निलंबित राष्ट्रीय प्रवक्ता नूपुर शर्मा द्वारा हमारे समाज के, मुस्लिम समाज के बानी हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो गुस्ताखी अशब्द उस मलून और बेहया औरत ने की है, उसके वक्तव्य को देखते हुए पूरे देश के अंदर में जो भावनाएं निर्माण हुई हैं और जिस तरीके से मुसलमानों के दिलों को ठेस पहुंचाया गया है और देश के विभिन्न हिस्सों में जिस तरह से जो घटना घटी है, विशेष तौर पर कानपुर में जो घटना घटी है, ये सब घटनाओं के पीछे अगर कोई सूत्रधार है तो वो सिर्फ और सिर्फ नूपुर शर्मा है। नूपुर शर्मा का वो वक्तव्य है। इसको लेकर आज वर्धा सेकुलर फोरम के ओर से ये एक धरना प्रदर्शन यह आज रखा गया था। इसमें मुस्लिम समाज के सभी मान्यवर, सभी जन समुदाय ने ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में शरीक होकर सहयोग दिया और नूपुर शर्मा के खिलाफ जल्द से जल्द कार्रवाई की जाए।
उनको यहाँ पे उपस्थित सभी मस्जिद के इमाम और यहाँ के वर्धा के रहने वाले सभी नागरिक, इस विषय के बारे में वर्धा सेक्युलर फोरम की तरफ से जो भी उनकी भावनाएं थी, जो भी उनकी बातें थी, इसके बारे में हमारा उनके साथ कल बैठ के विस्तृत तरीके से डिस्कशन हो चुका है। मुझे यकीन है कि वर्धा की आवाम इससे पहले भी और इसके बाद भी हर एक मैटर में पुलिस प्रशासन रहे या जिला प्रशासन रहे, उनके साथ कोऑर्डिनेशन के साथ काम करते आ रही है और आगे भी काम करेंगी। ये जो मसला था और जो ये टॉपिक था काफ़ी संवेदनशील था और आस्था से जुड़ा था। हमने लोगों की भावनाओं को समझा और इसीलिए हमने ऑर्गेनाइजर्स को रिक्वेस्ट की कि धूप काले का भी दिन है और बाकी सब चीज़ें जो पिछले हफ्ते से हो रही है उनको ध्यान में रखते हुए आपकी रैली कैंसिल करके आप हमें एक जगह पे बुलाइए, हम प्रशासन की तरफ से वहाँ पे आएंगे और आपका निवेदन ले लेंगे। वर्धा सेक्युलर फोरम के सभी लोगों ने उसको मंजूरी दे दी और आज हम यहाँ पे तहसीलदार साहब के साथ आके आपका डेपुटेशन हमने स्वीकार किया है। ये डेपुटेशन हम आगे फॉरवर्ड करेंगे और इसके बारे में जो भी अपडेट्स रहेंगे वर्धा सेक्युलर फोरम के जितने भी कार्यकर्ता है उनको वो अपडेट दी जाएंगी। धन्यवाद।
शुक्रवार 10 जून को औरंगाबाद में संभागायुक्त कार्यालय के सामने औरंगाबाद के सांसद इम्तियाज जलील के नेतृत्व में भाजपा के खिलाफ बड़े पैमाने पर आंदोलन हुआ। भाजपा प्रवक्ता द्वारा मुस्लिम मौलवी के बारे में इस्तेमाल किए गए शब्दों के लिए भाजपा की आलोचना की गई थी। बीजेपी प्रवक्ता नूपुर शर्मा ने मुस्लिम धर्मगुरु मोहम्मद के खिलाफ विवादित बयान दिया था। इसके दुष्परिणाम पूरे महाराष्ट्र में महसूस किए जा रहे हैं। इस मौके पर बड़ी संख्या में आईएम के पदाधिकारी मौजूद रहे।
वायरल हुआ था कि आज जुम्मे के बाद
फिर बहुत सारे संगठन जो है उन्होंने भी ये किया था कि आज डिविजनल कमिश्नर ऑफिस के सामने वहाँ पर धरना प्रदर्शन किया जाने वाला है करके। हमारा यही है कि जिस किसी ने भी ऑर्गेनाइज़ किया था उन्हें इस बात का इल्म होना चाहिए था, समझ होनी चाहिए थी कि वहाँ पर माइक का भी इंतज़ाम नहीं था बराबर से। वो क्यों नहीं था, क्या पुलिस ने परमिशन दी थी नहीं दी थी, इसकी भी जांच होनी चाहिए कि इतनी बड़ी भीड़ को अगर हमें कंट्रोल करना है तो वहाँ पर कोई माइक ही नहीं कि जिसके ज़रिए हम लोगों से बात कर सकें, लोगों को यह मैसेज पहुँचा सकें। तो अगर किसी ऑर्गेनाइजर्स के तरफ से कोई कोताही हुई है तो हम उनके ख़िलाफ़ भी है तो सख्त से सख्त है तो कार्रवाई करने की मांग करेंगे, क्योंकि हम अपने शहर का माहौल किसी भी हालत के अंदर और जिस मुद्दे के ऊपर हम जमा हुए हैं, जिस मज़हब का ताल्लुक़ अमन और शांति से है, उसका आड़ में अगर कोई शहर का माहौल ख़राब करने की कोशिश करेगा तो वो कोई भी हो। मैंने अभी पुलिस कमिश्नर साहब को ये कहा है कि आपके वीडियो के अंदर आप देखिएगा, मैं खुद पहचानता हूँ, कई सारे ऐसे नौजवान थे जो ये गोलियां खा के बटन प्लेयर जिन्हें कहते हैं, नशे का कारोबार करने वाले, नशा करने वाले, वहाँ पर जो आए थे उनके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। और तमाम मुसलमानों की ये जिम्मेदारी है कि वो कौन लड़के थे जो ये शरारत कर रहे थे, उन्हें आइडेंटिफाई करवा के देने की जिम्मेदारी ये नौजवानों की और पूरे शहर की है, क्योंकि कुछ लोगों की वजह से, मुट्ठी भर लोगों की वजह से अगर शहर का अगर ऐसा माहौल ख़राब होता है तो आप सोचिए पूरे शहर की बदनामी होती है, मज़हब की बदनामी होती है।
महामेट्रो ने नागपुर की संस्कृति और विविधता अपने परियोजना के जरिए दर्शाया है। चितारोली स्टेशन के निकट पिलर पर मारबत का म्यूरल हो या कॉटन मार्केट चौक स्थित पिलर पर पोला का दृश्य, महामेट्रो ने अलग अलग दृश्यों के जरिए शहर की संस्कृति और इतिहास को कायम रखा है। इसी श्रृंखला में महामेट्रो ने नागपुर में एक और कलाकृति को साकार किया है।
संतरा नगरी के साथ साथ टाइगर कैपिटल ये भी नागपुर की पहचान है और इसकी वजह से नागपुर के समीप बड़े पैमाने में स्थित जंगल क्षेत्र नागपुर के आसपास व्याघ्र परियोजना भी है और यहाँ desh videsh से जंगल प्रेमी भेंट देते हैं। महामेट्रो ने इसलिए कामठी मार्ग स्थित automotive Chowk metro station metro pillar पर आकर्षक मोगली थीम को साकार किया है। पेंच टाइगर रिजर्व की ओर जाते जाते इसका एहसास नागरिकों को हो सकता है। मोगली के अलावा इस पिलर पर बाघ, सियार, भालू ऐसे अलग अलग प्राणियों के आकर्षक मनमोहक दृश्यों को भी साकार किया गया है। मोगली थीम पिलर की संकल्पना महामेट्रो के प्रबंध निदेशक डॉक्टर ब्रजेश दीक्षित की है। शहर और निकट परिसर की खूबियों को दर्शाने की उनकी संकल्पना है। इससे पहले Chhatrapati Nagar metro station pillar पर चलो बढ़े साथ साथ और Subhash Nagar metro station pillar पर फ्लोमिंगो पक्षियों के झुंड को भी महामेट्रो ने साकार किया है। इसी तरह एक तरफ एलईडी स्टेशन पर युवाओं का चित्र तो दूसरी ओर जयप्रकाश नगर स्टेशन पर हरियाली को दर्शाया गया है। झांसी रानी स्टेशन पर रानी का म्यूरल स्थित है तो दोसर वैश्य स्टेशन पर हाथ में तिरंगा लिए नागरिकों का चित्र संजोया है। नागपुर की विविधता इस तरह से साकार करने का महामेट्रो का प्रयास है और वो आगे भी इसी तरह कायम रहेगा।
तो आज VKB prime time news में इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।